क्या आप एक interview की तयारी कर रहे हैं तो उस में से एक question की तयारी तो आपको जरूर करनी चाहिए और वैं है how much salary you expect यानि कि आप कितनी salary expect करते हैं या आपकी salary को लेकर क्या उम्मीने हैं दोस्तों ये question सुनने में जितना आसान है और शायद आपको लगता होगा कि इसका उत्तर देना भी आसान है पर असल में ये question उतना ही टेड़ा है और उतना ही इसका answer देना मुश्किल है इसलिए इस video को मैं बहुत detail में बना रहा हूं और अगर आप इस video को अन तक देखते हैं जिसमें मैं end में एक bonus tip भी दूँगा तो मुझे यकीन है कि आप इस question को answer करने में expert हो जा इस चैनल पर हमें आपके career की growth और money की growth की परवाह रहती है इसलिए हम हमेशा अच्छे अच्छे नए ने useful videos लाते रहते हैं तो इस चैनल को अभी subscribe कर लिजिए और चलिए अब बढ़ते हैं इस video के subject की तरफ इस video में हम क्या discuss करने जा रहे हैं पहले वह मैं आपको पताना चाहूंगा सबसे पहले understanding the question दूसरा why the interviewer is asking this question तीसरा common mistakes in answering this question चौथा how to answer the question पांच्छवा what are the challenges in answering this question और चटा bonus टिप तो आईए शुरू करते हैं सबसे पहले समझते हैं कि ये question क्या है भई ये question तो बहुत सीधा साधा है इस question में कहागे है कि आप salary कितनी लेंगे और जाहिर सी बात है अगर आपको company job offer करती है और अगर आप उस offer को accept कर लेते हैं तो आपको उतनी salary मिलनी शुरू हो जाएगी दूसरा इस question को पूछने का interview का मकसद क्या है तो इसके दो reason हो सकते हैं पहला interview देखना चाहते हैं कि क्या आपकी services को company afford कर सकती है नहीं ऐसी बात नहीं है कि एक salary को afford नहीं कर सकती है परन्तु हर salary पर एक pay scale होता है जो कि पहले से ही define किया गया होता है तो क्या आप उस pay scale के अंदर क्या आप उस budget के अंदर लाते हैं वो interview जानना चाहते हैं तो इससे आप थोड़ा-thोड़ा hint लगा सकते हैं कि अब interview आपके बारे में थोड़ा serious और थोड़ा interested हो गए हैं दूसरा purpose हो सकता है interview का यह जानने के लिए कि आप अपनी services experience or skill self का क्या मुल्यांगन कर रहे हैं अब बात करते हैं common mistakes की देखिए मैंने बहुत सारे interviews लिये हैं और बहुत सारी लोगों को interview के लिए train किया है जब यह मैं उनके साथ यह question पूछता हूं तो कई बार मुझे बहुत ही आठपटे जवाब मिलते हैं जिसके बारे में मैं आपको warn करना चाहूंगा जैसे कि मैंने पूछा how much salary you expect तो वो कहाएगा 75 देखिए यह बहुत गलत आंसर है इसमें बहुत सारी गलतियां चुपी हुई है 75 क्या क्या आपको 75 रुपाय चाहिए क्या 75 रुपाय रोज के चाहिए हफते के चाहिए महीने के चाहिए यह साल के चाहिए अच्छा हो सकता है कि 75 एक बहुत ही यानि कि 75 एक उनको 75,000 पर मन्त चाहिए ये 75,000 पर एनम चाहिए इसलिए figure को हमेशा पूरा-पूरा बोलना चाहिए दूसरा चुकि ऐसे करके बैट के बात करना ये दर्शाता है कि आपका बड़ा ही laid-back attitude है और शायद आप काम में भी एक laid-back रवया दिखलाएंगे तो इसलिए आपको थो कभी भी एक specific figure code करने से बचिये तो ये थी गलतिया अब इस question को answer कैसे करें तो इस question को answer करने से पहले मैं आपको एक tip अभी सही दे देता हूँ आपको पता होना चाहिए कि आप जिस position के लिए interview में जाने वाले हैं मतलब आपको ये exercise पहले से करके रखनी है उसकी वास्तव मे क्या salary है अब इसको पता करने की तीन चार तरीके हैं सबसे पहले तरीका है कि आपको industry standard मालम होना चाहिए अब industry standard माल वीजे कि आपके पास तीन साल का experience है और आप computer engineer है और आप data analytics के field में काम करना चाहते हैं तो आपने तीन चीज़े तीन चीज़े specify कर दी क्या आपकी qualification क्या है आप किस position या किस field पर जा रहे हैं और आप किस काम पर जा रहे हैं अब इसको लेकर आप कुछ websites हैं जैसे glassdoor.com, linkedin या नौकरी वगारा पर आप वैसी positions को study करिए और देखिए कि salary क्या मिल रही है हो सकता है कि आपको एक range मिल जाए और वो range होगी साड़े तीन लाग से लेकर साड़े चार लाग यानि की 3.5 lakhs to 4.5 lakhs per annum दूसरा जब आपने इस company के advertisement के against apply किया तो हो सकता है कि इस company ने भी अपनी salary की एक range ये specific figure mention करी हो इसी तरह से आप जिस institute से पढ़कर आए हैं आप वहाँ के seniors या वहाँ के placement officers से बात कर सकते हैं कि आजकल क्या salary offer की जा रही है सीधे सीधे शब्दों में industry standards क्या हैं अब एक और tip में आपको देना चाहूंगा वह tip है कि अगर आपने salary कम मांगी तो आपको जीवन भर पश्तावा रहेगा कि लो भाई मैंने तो कम salary मांगी और उन्होंने वही salary दे दी और जीवन भर अब म मुस्करा कर आपको thank you कर दें और एक बहुत ही अच्छी opportunity आपके हाथ से जाती रहे तो ये जो दुविदा है इससे हमें बाहर निकलना है अब इसके लिए मैं आपको एक answer suggest कर रहा हूं पर ये एक perfect answer नहीं है अपने हिसाब से आप इसको थोड़ा सा fine tune कर सकते हैं मुझे पूरा विश्वास है कि आपकी company industry के हिसाब से एक बहुत ही बढ़िया package मुझे offer कर सकती है इस interview के दौरान मैं आपसे और यादा जानना चाहूंगा कि company growth की opportunities, training and development की opportunities क्या देती है मुझे ये भी यकीन है कि अगर मैं आपके यहां काम करता हूं तो मुझे all round एक बहुत ही बढ़िया experience जिसमें बहुत ही कुछ सीखना और मेरी तरफ से बहुत कुछ कमने के लिए करना शामिल है तो इसलिए हम एक अच्छी सी figure की उपर agree कर सकते हैं अब आपने क्या किया कि आपने थोड़ा सा घुमा के जवाब दे दिया अगर तो interviewer समझदार है और वो जानता है कि salary दिना उनके हाथ में है तो वो शायद इस बात को और आगे नहीं लेकर जाएंगे पर कभी कभी ये हो सकता है कि interviewer बोले नहीं आपको एक figure बतानी ही पड़ेगी तब आप क्या करेंगे तो उसका भी एक solution है मेरे पास मैं आपको उसके लिए भी एक example answer दे रहा हूँ पर आपको उसे अपने हिसाब से पुड़ा modify करना पड़ेगा तो आप कह सकते हैं कि जैसा कि आपने देखा ही है मैं एक fresher हूँ यहाँ मेरे पास दो साल का experience है और मैंने computer engineering करी है और मैं data analytics के field में ही काम करता आ रहा हूँ और आपकी company में भी data analytics के field में काम करना चाहूँगा इसलिए मैंने थोड़ी सी market research करी है अपने senior से बात करी है और अपने institute से बात करी है तो उन्होंने मुझे बताया है कि इस position के लिए जो range है वो 3.5 lakhs से लेकर 4.5 lakhs है अब मुझे यकीन है कि मैं 4.5 lakhs के योग यह हूँ पर फिर भी मैं अपने आपके सामने प्रूव करना चाहूँगा इसलिए 4 lakhs या उससे उपर आप जो भी offer करेंगे मुझे मन्जूर होगा तो ये था दूसरा model answer अब बात करते हैं bonus tip की दिखिए salary में कुछ नहीं रखा है ये salary आपकी सिरफ अगले 12 महिनों के लिए है या 6 महिनों के लिए है या 15 महिनों के लिए है जो भी industry का trend है और जो भी देश के economic position है परंतु आपको तो तरकी करनी है तो इसलिए आप एक निश्चे आजी से कर लिजे कि अपनी income का 5 प्रतिशत से लेकर 10 प्रतिशत अपने उपर आप जरूर invest करेंगे किस चीज़ में invest करेंगे अपनी personality development अपनी skills development इससे क्या होगा कि आप company के लिए हमेशा एक भामूल्य resource एक valuable resource बनके रहेंगे उन्हें पता है कि जैसे जैसे technology improve हो रही है या चीजे चेंज हो रही है तो यही candidate है जो सबसे आगे बढ़कर इस काम को accept करेगा तो जब company का आपके उपर ये confidence होगा तो कि आप समझते हैं कि आपको increment या promotion या दोनों नहीं मिलेंगे तो इस वीडियो में बस इतना ही और इस वीडियो में मैंने अपना इतने सालों का personal experience आपके साथ share किया है उमीर है आपको फाइदा होगा मिलते हैं एक और नए वीडियो में करी आपको कुछ जा आपके साथ कर दो